हाईकोर्ट को निर्देश देना पड़ जा रहा है। आपको पता होना चाहिए कि कुछ दिन पहले इसी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने भी निर्देश दिया है और इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट का ऐसा बहुत सारा मामला जब सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंचा तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी बहुत सारा गाइडलाइन जो है, नियम जो है वो जारी किया गया, लेकिन उसका पालन नहीं किया जा रहा है। अब देखें, जो एक तरह से प्रशासन है, पुलिस है, वो उस पर पूरा कंट्रोल जो होता है वो राज्य सरकार का होता है। राज्य सरकार जो है अपने अनुसार जो नियम होते हैं और उस नियम के तहत जो पुलिस है, थाने हैं, उसको Follow करते हैं। तो राज्य सरकार अगर कोई नियम बना देती है तो प्रशासन जो है उसको Follow कर, या अगर जो कोर्ट होता है, हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, तो हाई कोर्ट का अगर कोई आदेश आ गया ना, आदेश आ गया ना, तो वो राज्य सरकार को भी मानना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट का अगर निर्देश आ गया तो वो केंद्र सरकार हो गया, राज्य सरकार हो गया, सभी को मानना पड़ेगा। तो यहां पे हाई कोर्ट के द्वारा अब भूमि विवाद में क्या हो रहा है कि जमीन संबंधित विवाद है, आप मामला किसके पास पहले लेके जाएंगे? अब विवाद ज्यादा हो कहां रहा है? परिवार में, सबसे ज्यादा परिवार में हो रहा, मतलब जो विवाद उत्पन्न हो रहा है ना वो अपने परिवार में, अपने लोगों से। आज आप दो भाई हैं, आपका जो परिवार है, आप दो भाई हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा लाइफ जी रहे हैं। जब आपका भी फैमिली बढ़ेगा, इनका भी फैमिली बढ़ेगा, तो फिर क्या होता है, फैमिली बड़ा हो जाता है। सबका मानसिकता अलग अलग होता है, सबका थिंकिंग अलग अलग होता है, और सबका एक अगर बात करें जो जो जिस हिसाब से मेहनत करता है वो उतना आगे भी जाता है। तो उस केस में अगर परिवार में मन मुटाव हो जाए, होना शुरू हो, तो यहां पे अगर किसी भी तरह का परिवार में आपस में विवाद होता है या अन्य किसी व्यक्ति से विवाद होता है, तो सबसे पहले आप कहां जान जाते हैं? आप जाते हैं पुलिस थाने में। और पुलिस थाने अगर एफआईआर दर्ज नहीं करे, प्राथमिकी अगर दर्ज नहीं करे, तो आप समझ सकते हैं कि कितना ये दुखद वाली बात है। तो यहां पे हाईकोर्ट को निर्देश देना पड़ गया। आप न्यूज में देखे होंगे या न्यूज़पेपर में हो सकता है पढ़े होंगे, तो हाईकोर्ट के द्वारा निर्देश दिया गया है। और ये जो मामला है ये हम आपको बता दें, ये बिहार के, बिहार राज्य के पटना हाईकोर्ट का निर्देश है। और यहां पे इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट का भी निर्देश आपको बताएंगे। मतलब इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने भी काफी एक तरह से गाइडलाइन जारी की है, जिसका जो है कह सकते हैं कि पालन नहीं किया जा रहा है।
तो यहाँ पे पटना हाईकोर्ट तो यहाँ पे पटना हाईकोर्ट के द्वारा ये कहा गया कि प्राथमिकी जो दर्ज नहीं किए करने पर जो है उन्होंने एक तरह से नाराजगी व्यक्त की और ये कहा कि भूमि विवाद में जो है पुलिस को दर्ज करनी चाहिए और दर्ज करनी होगी, दर्ज करनी होगी। इससे क्या होगा, अपराध बढ़ेगा। लोग जो है अगर मान लेते हैं कि आपस में विवाद हुआ, कोई जो है एक तरह से बलपूर्वक मजबूत है, अब वो अपना मनमानी करेगा तो यहाँ पे क्या होगा, विवाद बढ़ेगा ना। तो यहाँ पे सबसे बड़ा जो कारण है कि अगर प्रशासन, पुलिस प्रशासन एफआईआर दर्ज नहीं करेगी तो विवाद बढ़ेगा, ऐसा जो है हाईकोर्ट का कहना है। कोर्ट का सीधा सीधा कहना है कि ये जो है पुलिस को संरक्षण यानी अपराध को संरक्षण देने वाली बात है, अपराध को बढ़ावा देने वाला बात है कि अगर मान लेते हैं लोग जाएंगे कहां, अगर कोई भी समस्या उत्पन्न होता है परिवार में हो या अन्य किसी से हो, तो वो तो एक तरह से पुलिस प्रशासन के पास ही जाएंगे। अब अगर वो जब तो पुलिस उस पर एफआईआर, वो उनका कहना है कि उनको उस पर ज्यादा पावर नहीं दिया गया। अच्छा ये बताएं कि राज्य सरकार में देखें क्या होता है कि राज्य में राज्य का जो नियम है कि पुलिस प्रशासन और जो राजस्व के अधिकारी हैं उनको एक तरह से पावर दिया जाता है कि दोनों जो है एक तरह से आपस में एक समय निकाल के विवाद को समझें, विवाद को के लिए आवेदन लें और विवाद का निपटारा करें। लेकिन एक तरह से पूरी तरीके से पावर भी नहीं दिया गया है, इसलिए भी जो है नहीं दिया गया कि हो सकता है कि उसका दुरुपयोग हो, तो यानी यहाँ पे ये भी एक समस्या है। तो इसलिए पुलिस यहाँ पे सारा जो एक तरह से पावर दे दिया गया वो सिविल न्यायालय को दे दिया गया कि अगर आपका मामला है आप सिविल कोर्ट जाइए, सिविल कोर्ट में आप केस फाइल कीजिए, केस फाइल करने के बाद जो है एक तरह से जब जजमेंट होगा उसके बाद प्रशासन के द्वारा आपको मदद किया जाएगा। तो ये इस तरीके से प्रक्रिया है। लेकिन अगर कोई मामला करंट में, ये ठीक है, पर में ये ठीक है, परिवार में ये एक प्रोसेस है, इसको Follow किया जा सकता है। लेकिन अगर करंट में मेरी संपत्ति को कोई कब्जा करने आता है, ठीक है, और हम अगर बलपूर्वक उतने स्ट्रांग नहीं है और तो वहां पे लोग कहां जाएगा, जो व्यक्ति है वो कहां जाएगा, पुलिस प्रशासन के पास ही जाएगा। और पुलिस प्रशासन अगर एफआईआर ही नहीं दर्ज करेगी तो समझ सकते हैं कि लोगों का मनोबल टूट जाएगा। तो इसलिए जो पुलिस प्रशासन है यानी हाई कोर्ट ने जो एक तरह से ये उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि ये और निर्देश दे दिया है, सुनवाई करते हुए उन्होंने ऐसा जो है एक पक्ष के एक पक्ष के सुनवाई के दौरान ऐसा कहा है कि उनका जो कर्तव्य बनता है कि वो एफआईआर को दर्ज करें और उनको दर्ज करनी होगी। ये बात आप समझ लें। दर्ज करने के बाद उनको जांच करना होगा। जांच करने के बाद अगर वो ठीक है मामला सही पाया जाता है तो पुलिस उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी, है ना, कार्रवाई करेगी, ऐसा उन्होंने कहा है।
ठीक है। तो अभी देखें, इससे पहले भी अगर बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी ऐसे बहुत सारे जो है एक तरह से नियम दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने भी देश के पुलिस को या मतलब अगर कहें तो कई महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिए कि अगर कोई भी मामला आता है, जमीन विवाद का हो, प्रॉपर्टी विवाद का हो, तो उस केस में आप जो है उस मामले को स्पष्ट तरीके से एक बार देखें क्या मामला है। अब देखिए, अब किसी का मान लेते हैं परिवार में बंटवारा से संबंधित मामला है, ठीक है, तो वहां भी अधिकारियों के पास जो है आप जाके अपना बंटवारा के लिए केस फाइल कर सकते हैं। वहां एक अलग प्रक्रिया, उसमें पुलिस प्रशासन क्या करेगी। आप अपना परिवार में अगर बंटवारा करना चाहते हैं तो उसके लिए भी अलग प्रक्रिया बना हुआ है। आप वहां पे केस फाइल करेंगे, दोनों को नोटिस होगा, नहीं आएगा नोटिस में तो आपको डिग्री कर दिया जाएगा, या आप जो इसमें तो आपको डिग्री कर दिया जाएगा, या आप जो है यहाँ पे दे दिया गया पूरा पावर सिविल कोर्ट को कि सिविल कोर्ट से भी आप बंटवारा कर सकते हैं। उसके बाद सरपंच के थ्रू आप जो है एक तरह से बंटवारा कर सकते हैं। ग्राम पंचायत, ग्राम ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो ग्राम पंचायत करा के आप सरपंच से बंटवारा का जो है कागज तैयार करवा सकते हैं। तो ये सभी तरीके हैं, वहां से भी आपका केस जो है, मामला जो है वो सॉल्व हो सकता है अगर आप न्यायालय नहीं जाना चाहें तो। तो ये सभी मामले जो हैं इसमें जाने में कोई दिक्कत नहीं है कि इसमें ऐसा मामला ही है कि वहां से सुलझा सकता है। लेकिन अगर मान लेते हैं कोई कब्जा कर रहा है, ठीक है, कब्जा कर रहा है, जबरन जो है एक तरह से आ, किसी का जो है कुछ तोड़ने का कोशिश कर रहा है, तो उस केस में पुलिस को जो है प्रशासन को प्राथमिकी दर्ज करना चाहिए। बहुत ऐसा विवाद होता है कि जमीन है, कोई उसको जो है थोड़ा सा कब्जा कर लिया या अन्य कुछ कर लिया, तो उस केस में जो है वहां पे प्राथमिकी जो है दर्ज करना चाहिए। अब देखें यहाँ पे आपका मान लेते हैं इस तरह का किसी भी तरह का कोई विवाद होता है तो आपको क्या क्या करना चाहिए, आपके लिए क्या क्या। देखिए, सबसे पहले जो राजस्व के अधिकारी हैं, आपके राज्य में जो आपका क्षेत्र है, ठीक है, जो आपका विधानसभा क्षेत्र है, जो आपका अंचल है, अंचल में जो भी राजस्व के अधिकारी यानी जमीन संबंधी जो भी अधिकारी बैठते हैं, एक आवेदन आपको उनको देना है और साथ में साथ में आप जो police thana है वहां पे भी आवेदन दे दें। अगर आपका कोई भी जमीन में मारपीट करता है, लड़ाई झगड़ा करता है या अन्य किसी प्रकार का विवाद करता है। दूसरा, आप अपने एसडीएम जो है या यानी एसडीएम या एसडीओ के पास भी इसके इसके लिए आवेदन कर दें। देखिए, एसडीओ या एसडीएम के पास आप आवेदन करेंगे, दोनों पार्टी को नोटिस किया जाएगा और जवाब मांगा जाएगा कि आप ऐसा क्यों कर रहे थे, वहां पे उनको जवाब देना पड़ेगा। तो ये सब सारा प्रक्रिया आपको करना चाहिए, यानी ये दो स्टेप जो है आपको जरूर करना चाहिए। आप चाहे तो जो है एक तरह से जिला जिला अधिकारी के पास भी जो है आवेदन कर सकते हैं, ठीक है।
उससे जो ऊपरी अधिकारी हैं वहां भी आवेदन कर सकते हैं। तो ये सारा प्रक्रिया करने के बाद जो है आप चाहें तो आप सिविल न्यायालय भी जा सकते हैं। अब सिविल न्यायालय एक बेस्ट विकल्प है, लेकिन बस इसमें यही है दिक्कत कि आप केस फाइल करेंगे, आपका नोटिस जाएगा, आपका जो है मामला दूसरा पार्टी जो है वो भी अपना जवाब देगा, दोनों पक्ष से गवाह गुजरेंगे, आपको एक वकील रखना होगा। मतलब इस प्रक्रिया में अगर मामला छोटा है तो अगर यहां से सॉल्यूशन निकल जाता है तो ठीक है, नहीं तो आप संपत्ति को तो भूल तो नहीं जाएंगे, आप कब तक हारेंगे। तो इसीलिए आप उसके बाद जो है सिविल न्यायालय जा सकते हैं अपने मामले के लिए। लेकिन फिलहाल अभी अगर आपको सबसे पहले डायरेक्ट कोर्ट नहीं जाना चाहिए, ठीक है, कोर्ट केस ही कर देते हैं बिल्कुल। उससे पहले अगर आपका मामला का सॉर्ट आउट हो जाता है तो हम यही सजेस्ट करेंगे कि आपको करना चाहिए, उसके बाद आप वो, वो जो है नेक्स्ट स्टेप आप लें। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।